हेलो मैकेनिक भाइयों, welcome to the channel. बहुत दिनों के बाद वीडियो लाया हूं, उसके लिए माफी चाहूंगा, बट आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको होंडा BS6 के ये पुरानी वायरिंग हार्नेस से BS6 वाली दो स्पेशल टूल बनाकर दिखाऊंगा और इस टूल का उपयोग BS6 गाड़ी के रिपेयरिंग के समय में सबसे ज्यादा होता है। तो अगर आप भी इस टूल को बनाना सीखना चाहते हैं तो वीडियो को बीच में कहीं पे भी स्किप मत करना, पूरा शुरू से लेकर अंत तक आप इस वीडियो को देखिएगा। तो मैकेनिक भाइयों, सबसे पहला जो स्पेशल टूल मैं बनाने वाला हूं वो है SCS connector. आप इमेज में देख भी सकते हैं, यह है SCS connector और यह है इसका पार्ट नंबर। आप चाहें तो इसको खरीद भी सकते हैं, परचेस कर सकते हैं, लेकिन मैकेनिक भाइयों ये स्पेशल टूल आपको मार्केट में शायद ही मिल पाएगा। SCS connector का उपयोग हम होंडा BS6 की गाड़ियों में, चाहे वो स्कूटर हो या मोटरसाइकिल हो, यदि कोई भी सेंसर या एक्चुएटर खराब होता है तो उसके कोड को रीड करने के लिए करते हैं। इसके अलावा अगर मान लो ECM के मेमोरी में किसी भी सेंसर या एक्चुएटर का कोड अस्थायी रूप से अगर स्टोर हो गया है तो उसको इरेज करने के लिए, उसको डिलीट करने के लिए भी इसका उपयोग करते हैं। तो मैकेनिक भाइयों, SCS connector बनाने के लिए आप होंडा BS6 variant वाली 125 सीसी तक की कोई भी अगर मोटरसाइकिल है, चाहे shine 125 हो, Sp125 हो, या आप चाहें तो CD 110 या लीवो का पुराना वायरिंग हार्नेस ले सकते हैं। और इस पुराने वाले जो वायरिंग हार्नेस में हमको, ये आप देखिए, ये वाला जो कपलर है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए 6 वायर वाला कपलर जो है वो है ACG coil के CKP sensor का ये कपलर है, ये देखिए। और ये है ECU में जो कपलर लगता है वाला, और ये वाला एक वायर वाला जो कपलर है वो है न्यूट्रल स्विच का। तो हमको ज़रूरत पड़ेगी ये वाले कपलर की। तो सबसे पहले मैं इसको काट कर अलग कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे बनाएंगे।
तो इसको मैं पहले काट कर अलग कर लेता हूँ। ये देखिए, और
तो मैकेनिक भाइयों, आप देख सकते हैं इसमें 6 वायर है। ये देखिए, ये 3 वायर ये और इधर ये 3 वायर। तो SCS connector हम बनाने के लिए क्या करेंगे, ये जो ब्लू कलर का वायर है और ये वाइट लाइनिंग में जो रेड कलर का वायर है, इसको हम छील के दोनों को एक में ही जोड़ देंगे, है ना।
ये वाला वायर मैंने छील लिया, ये वाला वायर को मैं छील लेता हूँ।
और सिंपल आपको करना यह है कि ये जो दोनों वायर है इसको एक दूसरे से ऐसे कनेक्ट कर देना है। ये देखिए, ऐसे कनेक्ट करके आप इसको एक दूसरे से जोड़ देंगे। उसके बाद आप चाहे तो इसमें वायरिंग टेप लगा दें और ये जो बाकी के जो वायरिंग है उसको आप चाहे तो काट सकते हैं या तो फिर आप इसको एक में ही ऐसे करके इसको टेप लगा दीजिए। उसके बाद तो दोस्तों इसका नाम स्पेशल टूल भले ही है, लेकिन इसमें स्पेशल वाली ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि आपने देखा ये सिंपली मैंने दो वायर को एक दूसरे से कनेक्ट कर दिया, जोड़ दिया, उसके बाद हमारा ये कनेक्टर तैयार हो गया। अब इसका उपयोग कैसे करते हैं ये भी देख लेते हैं। तो ये देखिए, होंडा BS6 की कोई भी मोटरसाइकिल है तो राइट साइड का पैनल जैसे आप खोलेंगे गाड़ी का, तो बैटरी के पास आपको इस टाइप की रेड कलर की कनेक्टर आपको दिखेगी। इसको बोलते हैं dlc coplar. इसमें देखिए वायरिंग आप देख सकते हैं, इसमें 4 वायर है। ये देखिए इसमें 4 वायर हैं। कोड पढ़ने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले गाड़ी का चाबी बंद कर देना है। उसके बाद जो हमने ये कनेक्टर बनाया SCS connector, उसको इस dlc coplar में ऐसे लगा देंगे। इसमें लॉक का आप ध्यान रखना, ये देखिए रेड वाला ये ऊपर की ओर रहेगा और ये इसका लॉक ऐसे यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। ये देखिए क्लिक की भी आवाज़ आई ना, तो ये कनेक्ट हो गया। अब जैसे ही आप इग्निशन स्विच ऑन करेंगे तो जो भी सेंसर या एक्चुएटर खराब होगा गाड़ी का, तो मीटर के पास जो इंजन चेक लाइट है वो उसका कोड शो करने लगेगा। या एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि गाड़ी का जो इंजेक्टर खराब है या उसका जो कपलर है उसका वायरिंग टूटा हुआ है, तो उस कंडीशन में भी जो इंजन चेक लाइट है उसमें 12 नंबर का कोड इंजेक्टर का होता है वो उसमें शो करने लगेगा। तो इस तरह से आप ये जो स्पेशल टूल है SCS connector है उसको सिंपली बना सकते हैं। मैकेनिक भाइयों, SCS connector का उपयोग कैसे करते हैं, कहाँ पे कनेक्ट करते हैं, इसके लिए मैंने अलग सा वीडियो बनाया हुआ है। वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो उसको आप जाकर देख सकते हैं। और कोड को कैसे रीड करते हैं, कौन से सेंसर का कोड कितना होता है, ये मैंने पूरा उस वीडियो में बताया हुआ है, तो उस वीडियो से भी आप सीख सकते हैं। मैकेनिक भाइयों, दूसरा स्पेशल टूल जो हम बनाने वाले हैं वो है फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस। तो फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस आप देख सकते हैं इमेज में ये वाला है और ये इसका पार्ट नंबर है। और फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस से जो गाड़ी होंडा BS6 variant का कोई भी अगर गाड़ी है, चाहे वो स्कूटर है या मोटरसाइकिल है, उसके फ्यूल पंप को हम सही है या खराब है इसको चेक करते हैं। तो अभी फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस बनाने के लिए आपको ये 3 वायर वाला जो कपलर है फ्यूल पंप में लगा होता है उसकी आपको जरूरत पड़ेगी। तो इसी जो 3 वायर वाला कपलर है उसका उपयोग करके हम जो फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस है उसको बना सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं इसको देखिए ये काट कर इसको अलग कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आप लंबा काट लीजिएगा इसके वायर को, तो हेल्पफुल होगा थोड़ा सा। ये देखिए ये मैंने इसको काट लिया और इसको मैं सबसे पहले निकाल लेता हूँ। देखिए इसका कलर भी आप देख सकते हैं, इसके जो तीन वायर है उसका, ये देखिए ग्रे कलर में रेड लाइनिंग, ग्रे कलर में ब्लू लाइनिंग और ग्रे कलर में ये है ब्लैक लाइनिंग का वायर। तो तीन वायर वाला इसी कपलर का उपयोग करके हम फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस बनाएंगे। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये जो तीनों वायर है उसका जो ये है वायर को मैं छील लेता हूँ
ये देखिए।
और उसके बाद हमारा ये फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस फिर तैयार हो गया। और इसको आप कैसे यूज़ करेंगे इसको भी मैं बता देता हूँ। तो उसके लिए हमारे पास ये देखिए फ्यूल पंप है और मैं आपको कनेक्ट करके भी दिखा देता हूँ। तो ये जो कपलर हमने बनाया है फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस, उसका ये कपलर आपको लगाना है इस साइड ऐसे, ये देखिए। और जैसे ही मैं इसको लगाऊंगा क्लिक की आवाज़ आएगी, ये देखिए क्लिक की आवाज़ आई, इसका मतलब हमारा जो कपलर है वो इसमें कनेक्ट हो गया। और दोस्तों फ्यूल पंप कैसे चेक करते हैं इसके लिए मैंने अलग सा वीडियो बनाया है, पूरा डिटेल में बताया है कैसे आपको चेक करना है। तो वो वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, उसको आप जाकर देख लीजिएगा। तो मैकेनिक भाइयों, इस तरह आप पुराने वायरिंग हार्नेस से दो स्पेशल टूल, एक ये SCS connector और दूसरा ये फ्यूल पंप टेस्ट हार्नेस आसानी से बना सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि अगर जब कभी मैं ये स्पेशल टूल वाला नेक्स्ट वीडियो डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन पहले पहुंच जाएगा। Thanks for watching.